गुड इवनिंग दोस्तों, आज एक बहुत महत्वपूर्ण अपडेट है और अपडेट नहीं, एक जो छोटी सी चीजें होती हैं वो आपके लिए मैं लाया हूँ। बहुत सारे बच्चों की क्वेरी थी कि सर थर्ड ईयर के जो सेमेस्टर सॉरी सेकेंड सेमेस्टर जो हो रहे हैं, second third semester fourth semester, इनके ऊपर अपडेट आप क्यों नहीं डाल रहे हैं। तो एक चीज बता दूं, बहुत से बच्चे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे मैसेज करते हैं कि सर थर्ड थर्ड सेमेस्टर की जो Exam है कब होगा, किस तरह से होगा, online होगा या फिर Offline होगा। तो मैं एक चीज आपको बता दूं कि जब आपका थर्ड सेमेस्टर थर्ड जो सेमेस्टर है उसका पेपर पोस्टपोन्ड हुआ था, तब आपको एक मैसेज आया था, यानी कि नोटिफिकेशन अपडेट आया था कि आपको जो Exam है आपका वो थर्टी फर्स्ट मार्च तक पोस्टपोन्ड है। तो यहाँ पे अगर एक चीज देखा जाए ड्यू के कैलेंडर के अकॉर्डिंग, तो पंद्रह मार्च से थर्ड सेमेस्टर का Exam स्टार्ट है। अगर रेगुलर के अकॉर्डिंग देखा जाए, ड्यू जो यूजीसी है उसके कैलेंडर के अकॉर्डिंग, तो आप सभी बच्चों का थर्ड सेमेस्टर का जो Exam है वो पंद्रह मार्च से स्टार्ट होना चाहिए। बट <clears throat> देख सकते <clears throat> जो चीजें हैं उसको हम कन्फ्रेंस कर सकते हैं कि हो सकता है कि आपका जो Exam है पंद्रह मार्च से भी स्टार्ट हो सकता है। तो आप लोग जो अपनी स्टडी है, प्लीज स्टडी मत छोड़िए, ये मत सोचिए कि Exam Online होगा या फिर Offline होगा। बस आप ये सोचिए कि आपका जो Exam है Exam होगा, और Offline हो या फिर online हो, आपको दोनों से कुछ लेना, मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ना चाहिए यार। online दो चाहे Offline दो, लिखना दोनों जगह है। दूसरी चीज, 4th सेमेस्टर का Exam कब होगा? क्या 4th सेमेस्टर का Exam 3rd सेमेस्टर के Exam के एक साथ होगा? तो एक चीज बता दूं कि आपको जो 4th सेमेस्टर है और जो 3rd सेमेस्टर है, दोनों के Exam अलग-अलग ही होंगे, एक साथ नहीं हो सकते हैं। हो सकता है कि 4th सेमेस्टर का Exam जो नॉर्मली होते हैं वो मई, जून, जुलाई, ये तीन जो टर्म है, तीन मंथ है, तीन मंथ के बीच में आपका होता है। तो हो सकता है कि आपका जो 4th सेमेस्टर का Exam है वो Exam आपका जून जुलाई, सॉरी मई जून जुलाई, इन तीन जो मंथ है, इन तीन मंथ में कभी भी हो जाएगा। बहुत कम चांस है कि आप सभी बच्चों का जो सेमेस्टर का जो Exam है दोनों सेमेस्टर का वो एक साथ लिया जाएगा। तो ये अपडेट है आपको थर्ड सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर के लिए, जो कि सेकेंड ईयर माना जाता है। तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर न्यू हो तो, और ओल्ड हो तो प्लीज शेयर कर देना दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।